नमस्कार जे बजेट नी मध्यम वर्ग थी लेने करोणपती उध्योगपती रहा जोता हता ये बजेट नी प्रस्तावना मुकाई गें छे आजे नाणा मंत्री निर्मडा सीता रमणे वर्तमान मोधी सरकार नूँ छिल्लू बजेट रजू कर्यूशे जने बजेट जोएने बद्धा नेवु लाग्यू क्या अद्वर शरू थतार पूरू थाई गलू लवश्कार आपनी साथे हूशुपायल राठों वजगाडानू बजेट हतू बजेट रजू कर्वा माँ आविवू नाणा मंत्री निर्मडा सीता रमणे अठावन मिनिट नू भाषण आप्यू अन्ने आ वजगाडानू बजेट हतू कारण के एप्रिल में माँ सामाने चुट्णी योजावानी से नवी सरकार नी रचन बाद जुलाई मां संपूर बजेट रजू थशे बदानों प्रश्ने हतो के बजेट मां सामने लोकों ने शुफाइदो सामने लोकों ने सूम बढ़िवू तो सरकारे आवखते इंकम टेक्स ना स्लेब मां कोई पर वधारों घटाडों नथी कर्यों सामने मानस ने कोई ज सरकारे 25 करोड लोकों ने गरीब मां थी बाहर काडिया छे गरीब कल्यान योजनाना हेठन खाता मां 34 लाख नाकवा मां आविया छे निर्मला सीधा रम्मणे कहूं कि एक करोड महिलाओं ने लगपती दिदी बनावया छे हवे त्रण करोड लगपती दिदी बनावानों लक्ष छे त्रण हजार नवी आई आई टी खोलवा मां आवी छे 54 लाख यूवानोंने ताली माप्पा मां आवी छे एशियन गेम्स मां भारतिया यूवानोंने सफरता हासल धाई छे किसान योजना मां 11.8 करोण लोकों ने आर्थिक मदत करवा मां आवी छे आ सरकारे हिसाब आपयों पन आगर्शू थशे तो मोटी कोई जायरात करवा मां आवशे कर नहीं तो मोटी जायरात मां सरकारे रेल्वे और अन्य शेतरों ना प्रोजेक्ट मां लही ने पोतानों दर्शाविव छे स्टाटप माटे टेक्स मुक्ती 1 वरस माटे लंबावी दिदी शे आशाबैनो औने आउशमान योजनाने लाब अप्पम आउशे तेलीबिया पर संतोधने प्रोच्छाँन अप्पम आउशे इलेक्ट्रिक वाहनों ने प्रोचाहन अप्पम आवशे 50 वरस माटे 1 लाग करोण रूपया ने व्याज मुक्त लोन अप्पम आवशे लक्षदीप ना इन्फास्ट्रक्चर अनने प्रोचाहन अप्पम आवशे 40 सजार सामान्य रेलवे कोच ने वंदे भारत जिवा कोच मा रुपात्रित करवा मां आवसे सर्कार मद्यम वर्ग माटे आवास्योजन अल आवसे आगामी 5 वरस माँ 2 करोण मकानों बनावा मां आवसे पीएम आवास एठर तरण करोन मकानों बनावा मां आवया छे आम मुट्टा मोटी जे लोको बजेट सांबरता हता जेने बजेट मां रस नो तो ए मात्र इटले जोवा आवया हता के बाई टेक्स मां कोई वधारों गटानों थायो छे के नहीं सामने लोकों ने के वैपारियो बजेट मां कोई पड़ जातनों फेरफार करवा मां नो तो आवयो जे लोकों बजेट सांबर्यों हशे निराश थाईने जतार आया हशे कारण के अमनी आशाओ गणी हती बद्दा नहीं हतु के आपना टेक्स ना पहिसा छे इटले आपने अपेक्षाओ राखी शक्किए क बजेट मां ओजवे ते और यहाँ जवे यह परन्तु आ वजगाडानू बजेट अतु सड़कार हिसाब आप्यों छे कि कया पईसा क्या वापना चे कि टलो फेरफार करवा मां आवयों चे ना अगर जता सू फेरफार करशे अवे पून बजेट आव शे त्यारे एमा सु फेरफार करवा मा आवेल छे के एमा कोई राहत मने छे के ने जो वानू रहुआ अवे आ बजेट मा नाना मंत्री निर्मला सीता रमने जे जाहे रातो करी इस तंशिप मा सामबडिये Honorable Speaker, I present the Interim Budget for 24-25. The Indian economy has witnessed profound positive transformation in the last 10 years. The people of India are looking ahead to the future with hope and optimism. With the blessings of the people, when our government under the visionary and dynamic leadership of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi assumed office in 2014, the country was facing enormous challenges. With Sapka Saat, Sapka Vikas as its mantra, the government overcame those challenges in right earnest. Structural reforms were undertaken. Pro-people programs were formulated and implemented promptly. Conditions were created for more opportunities for employment and entrepreneurship. The economy got a new vigor. The fruits of development started reaching the people at scale. The country got a new sense of purpose and hope. Naturally, the people blessed the government with a bigger mandate. Strategy for Amritkaal Our government will adopt economic policies that foster and sustain growth, facilitate inclusive and sustainable development, improve productivity, create opportunities for all, help them enhance their capabilities, and contribute to generation of resources to power investments and fulfill aspirations. Guided by the principle, reform, perform, and transform, the government will take up next-generation reforms and build consensus with the states and stakeholders for effective implementation. It is an important policy priority for our government to ensure timely and adequate finances, relevant technologies, and appropriate training for the micro, small, and medium enterprises, MSMEs, to grow and also compete globally. areas, to women as sole or joint owners, have enhanced their dignity. Exemplary track record of governance, development, and performance. Besides delivering on high growth in terms of gross domestic product, the government is equally focused on a more comprehensive GDP, that is, governance, development, and performance. Our government has provided transparent, accountable, people-centric, and prompt, trust-based administration with citizen-first and minimum government-maximum governance approach. The impact of all-round development is discernible in all sectors. There is macroeconomic stability, including in the external sector. Investments are robust. The economy is doing well. People are living better and earning better, with greater, even greater aspirations for future. Average real income of the people has increased by 50%. Inflation is moderate. People are getting empowered, equipped, and enabled to pursue their aspirations. And if you don't take time during those of the people, Based on hu cents, what should you be doing in the world? Based on hu cents?